क्रिसमस आ ही रहा है और चॉकलेट dryfruitcake हर कोई घर में बनाता है। आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लाई हूँ जो आपको बहुत पसंद आएगी। आज हम बहुत ही डिलीशियस सा ये चॉकलेट केक बनाएंगे जिसमें हम बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स डालेंगे अपने पसंद के। तो ये रेसिपी बिल्कुल भी मिस ना करें, ये सुपर सॉफ्ट, स्पॉन्जी और मॉइस्ट बनता है। अगर आपको आज की ये cake की रेसिपी अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए आज की ये चॉकलेट केक की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
तो cake बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई या कुकर या किसी भी बड़े से बर्तन को प्रीहीट कर लेते हैं। तो आप उसमें ये नमक डालें। ये बेकिंग के लिए मैंने नमक पहले भी यूज़ किया है। आप जब भी बेकिंग के लिए नमक यूज़ करें उसे आप रीयूज़ कर सकते हैं सिर्फ बेकिंग में। नमक को थोड़ा लेवल कर देंगे कढ़ाई के अंदर और फिर हम इसमें स्टैंड रख के ढक्कन को बंद करके इसे अच्छे से गर्म हो जाने देते हैं। तब तक हम बैटर रेडी कर लेते हैं। तो बैटर बनाने के लिए हमें वन फोर्थ cup ऑयल लेना होगा। ये Unflavoured ऑयल है, आप चाहें तो मेल्टेड बटर भी ले सकते हैं इतनी ही मात्रा में। कंडेंस मिल्क डाल देंगे इसमें आधा cup. हम यहाँ पे शुगर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, कंडेंस मिल्क से ही इस cake में स्वीटनेस आएगी। तो सबसे पहले हम कंडेंस मिल्क और ऑयल को अच्छे से मिला देते हैं ताकि ये दोनों चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। तो यहाँ पे ये मिक्स हो गया है। अब हम इसमें दूध डाल देते हैं वन थर्ड cup जितना, और इसी के साथ इसमें चॉकलेट एसेंस डाल देते हैं आधा छोटा चम्मच। दूध को और अच्छे से इन सारी चीज़ों को हम मिला देते हैं आपस में। तो ये सारी चीज़ें जब तक ब्लेंड नहीं हो जाती आपस में आप इसे मिक्स करते रहें। और जैसे ही ये सारी चीज़ें स्मूथ हो गई हैं फिर हम इसमें maida डाल देते हैं। तो आप एक छलनी रखें, फिर इसमें एक cup maida और तीन बड़े चम्मच इसमें Cocoa powder डाल देंगे। हम ये चॉकलेट केक बना रहे हैं तो उसके लिए हमें Cocoa powder डालना है। Cocoa powder को और maida को हमें छानना होगा। तो आपको छानना कैसे है वो देखें। हम छलनी को थोड़ा सा ऊपर रखेंगे और हल्के हाथों मिक्स करते हुए इसे छानेंगे ताकि ये बहुत ही बारीकी से नीचे जाए। उससे हमारा जो cake है वो बहुत ही स्पॉन्जी बनता है, बहुत ही अच्छे से राइज़ होता है। तो इस प्रोसेस को अगर आप करते हैं तो आपका cake बहुत अच्छा बनेगा। तो Cocoa powder maida को हमने अच्छे से छान दिया है। अब हम इसे मिक्स कर देते हैं। तो अभी इसमें वेट इंग्रेडिएंट काफ़ी सारे हैं तो दूध हम ही अभी नहीं डालते हैं, हमें दूध की अगर ज़रूरत पड़ेगी तो ही डालेंगे। तो पहले हम इसे मिक्स करना स्टार्ट करते हैं। तो आप इसे जेंटली हाथों से मिक्स करें, बहुत ज़्यादा आपको तेज़ नहीं चलाना है हाथों को, धीरे धीरे से मिक्स कर लें ताकि ये स्मूथ हो जाए। तो यहाँ पे ये मिक्स हो गया है और आप देख सकते हैं हमारा जो बैटर है वो बहुत ज़्यादा थिक हो गया है। स्मूथ तो हो गया है लेकिन काफ़ी ज़्यादा थिक है। तो अभी हम इसमें दूध डाल देते हैं वन फोर्थ cup जितना। तो पहले हमने वन थर्ड डाला, अभी हमने वन फोर्थ डाल दिया है।
तो लगभग हमने एक cup से थोड़ा कम दूध इस्तेमाल किया है टोटल ओवरऑल। तो यहाँ पे हमने दूध को भी इसमें मिक्स कर दिया है अच्छे से और ये जो हमारा बैटर है धीरे धीरे स्मूथ हो गया है। हल्के हाथों से ही आपको बैटर को स्मूथ करना है। जैसे ही बैटर हमारा स्मूथ हो जाएगा तो इसमें हम डाल देते हैं Baking powder एक छोटा चम्मच। तो आपको Baking powder और Baking soda को हिसाब से ही डालना है और वन फोर्थ टी स्पून हम इसमें डाल देते हैं Baking soda. दोनों का ही इस्तेमाल करेंगे इसमें। अब आपको इसे हल्के हाथों से मिक्स कर देना है अच्छे से। तो जैसे ही Baking powder और सोडा बैटर में अच्छे से मिक्स हो जाएगा, फिर हम बैटर में डाल देते हैं ड्राई फ्रूट और ड्राई नट्स। तो मैंने यहाँ पे बादाम लिए हैं, कटे हुए कटे हुए काजू हैं, साथ ही में है ब्राउन वाली किशमिश, काली वाली किशमिश और Tutti-frutti ली है। आप अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं जो आपको पसंद है और इसमें ड्राई फ्रूट्स और ड्राई नट्स ज़रूर डालें, आपको ये बहुत अच्छे लगेंगे। तो यहाँ पे इसे हम मिला देते हैं। तो जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद है आप उसे इंक्लूड करें और अपने cake को अपनी पसंद के हिसाब से बनाएँ। तो ये Tutti-frutti किशमिश ट्रेडिशनली क्रिसमस के cake में डाला जाता है और खाने में बहुत अच्छा लगता है, तो इसलिए मैंने ये सब कुछ इंक्लूड किया है। अब हम इसे डाल देते हैं अपने इस मोल्ड में। आप ड्राई फ्रूट या ड्राई नट्स की क्वांटिटी अपने हिसाब से भी रख सकते हैं जितने आपको पसंद है। तो बस हल्का सा इसे हम टैप कर लेते हैं ताकि इसके एयर बबल्स निकल जाएं। आपको मोल्ड को इसी तरह से तैयार कर लेना है बटर पेपर लगा के और बाद में हम इस पर गार्निश कर देते हैं थोड़ी सी Tutti-frutti और रेजिन्स। अब हम इसे बेक कर लेंगे। cake हमारा तैयार है बेक करने के लिए। कढ़ाई भी अच्छे से गर्म है। स्टैंड के ऊपर एकदम सावधानी से आपको इस मोल्ड को रखना है। फिर हम ढक्कन को बंद करके इसे अच्छे से बेक हो जाने देते हैं। इसे बेक होने में तीस से पैंतीस मिनट लगेंगे लो मीडियम फ्लेम पर। पैंतीस मिनट बाद इसका ढक्कन हटाएंगे। बीच में आपको ढक्कन को नहीं खोलना है, नहीं तो जो cake है वो ख़राब हो जाता है बीच में से। तो इसे हम चेक कर लेते हैं। cake हमारा अच्छे से बेक हो गया है। ये देखिए टूथपिक एकदम साफ़ निकल रही है। अभी हम इसे निकाल लेते हैं। आपको पैंतीस या तीस मिनट बाद ही चेक करना है। तो इसे निकाल के हम बाहर रख देते हैं ताकि ये थोड़ा ठंडा हो जाए। अच्छा, मैंने यहाँ पे ठंडा होने के लिए रख दिया है। इस पे हम ये वेट करके एक हैंकी या रुमाल या जो भी सूती कपड़ा है रख देंगे ताकि ये ऊपर से ड्राई ना हो। ऐसा करेंगे तो आपका जो cake है ऊपर से कभी भी ड्राई नहीं होगा, हमेशा सॉफ्ट रहेगा। तो इसके एजेस को हम निकाल देते हैं, इस तरह से अलग कर देते हैं ताकि हम cake को बाहर निकाल सकें। cake हमारा ठंडा हो गया है तो आप इसे बाहर निकालें। कुछ लोगों को cake गरम-गरम खाना अच्छा लगता है चाय के साथ में, तो आप चाहें तो इसे गर्मा-गर्म cake टिन में ही कट करके सर्व कर सकते हैं। तो इसका ये जो बटर पेपर है हम सारा ही हटा देते हैं और ये cake हमने कंडेंस मिल्क से बनाया है, जिसकी वजह से इसका जो स्वाद है वो एकदम अलग ही लेवल पे चला जाता है। अभी हम इस cake को कट करके देख लेते हैं और सच बताऊं तो ये देखने से ही सुपर डिलीशियस लग रहा है और अच्छे से इसमें ड्राई फ्रूट्स और ड्राई नट्स सेटल हैं। और ये देखिए इसका स्पॉन्ज कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है, बिल्कुल मॉइस्ड है, ड्राई नहीं लगता है खाने में। ये देखिए, तो आपको मैं अच्छे से दिखा रही हूँ कितना ज़्यादा स्पॉन्जी है इतने सारे ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद भी। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस क्रिसमस पे इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।